अगर आप Nokia 6 का इस्तेमाल करते हैं तो फिर आप आज मैं इस video mein aapko बताने वाला हूँ आप किसी का भी किसी का भी कॉल कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। बेसिकली बहुत ही ईजी तरीका है। इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको अपने फ़ोन में सबसे पहले तो setting को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप setting को ओपन करोगे, ऊपर नोटिफिकेशन बार से नीचे ला के ऑन कर ओपन कर सकते हो या फिर ऐप गैलरी में जाके भी ओपन कर सकते हो। तो बेसिकली आपको सिर्फ setting को ओपन करना है। जैसे setting को ओपन करोगे यहाँ पे सबसे नीचे आपको आ जाना है। जैसे यहाँ पे आप सबसे नीचे आ जाओगे, यहाँ पे अबाउट फ़ोन में आप देख सकते हैं यह है Nokia 6 और उसी के साथ साथ आपको सिस्टम नाम का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप इस सिस्टम सिस्टम नाम का ऑप्शन पे टैप करोगे, यहाँ पे आपको एक एडवांस नाम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको एडवांस में जाना है। यहाँ पे सबसे नीचे आपको सिस्टम अपडेट नाम का ऑप्शन पे जाना है। जैसे आप सिस्टम अपडेट नाम के ऑप्शन पे जाओगे, कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको नीचे एक बटन देखने को मिल जाएगा जहाँ पे लिखा हुआ है चेक फॉर अपडेट। तो आपको सिंपल से इस चेक फॉर अपडेट पे टैप करना है। जैसे ही आप इस चेक फॉर अपडेट पे टैप करोगे तो यहाँ पे आपको पता करके बता देगा कि आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया हुआ है या नहीं आया हुआ है। अगर आपके फ़ोन में कोई अपडेट आया हुआ रहेगा तो सिंपल से आपको आपके फ़ोन को अपडेट कर लेना है। या फिर अगर आपको यहाँ पे दिखाता है your system is up to date, तो आपको समझ जाना है कि आपका सिस्टम जो है वो अप टू डेट है और आपका फ़ोन जो है वो किसी भी कॉल को रिकॉर्ड करने का करने के लिए कैपेबल है। तो अभी आपको क्या करना है, सिंपल से होम स्क्रीन पे जाना है। होम स्क्रीन पे जाने का डायलर पैड को ओपन करके यहाँ पे किसी को भी आपको कॉल कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे किसी को भी कॉल कर लोगे तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अगर आप किसी को कभी कॉल करते हैं तो फिर आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इन्हीं ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा रिकॉर्ड नाम का। तो जैसे ही आप इस रिकॉर्ड नाम के टैप करोगे, इसके बाद स्टार्ट करोगे तो फिर आपका कॉल रिकॉर्डिंग जो है स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन इसका एक एक यहाँ पे बुरा पॉइंट ये है कि जैसे ही आप रिकॉर्ड पे टैप करके कॉल रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट करोगे तो दूसरी साइड में जो भी रहेगा उसको पता चल जाएगा कि उनका कॉल जो है वो रिकॉर्ड हो रहा है। तो यहाँ से बहुत ही ईजीली आप कॉल्स को रिकॉर्ड कर पाओगे। अगर आप ऐसा करना चाहते हैं कि दूसरी साइड को बताना नहीं चाहते कॉल रिकॉर्डिंग के बारे में और कॉल को रिकॉर्ड भी करना चाहते हैं तो फिर उसके लिए आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। मैं उसके लिए एक अलग वीडियो बना के बता दूंगा कि आप कैसे किसी को बिना बताए उसका कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो हाँ यार, आज के लिए बस इतना ही। अगर video अच्छा लगा video को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल वाले नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाव पर क्लिक कीजिए, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा मैंने कौन वीडियो डाला भी है।